Hello friends, welcome back to my channel. बारिश शुरू हो गई है और बारिश में चटपटा टेस्टी मज़ेदार स्नैक, वो भी जो मिनटों में बन जाए, सभी को बहुत भाता है। तो आज की रेसिपी बहुत अमेजिंग है, चलिए बनाना शुरू करते हैं। परफेक्ट टेस्टी स्पॉन्जी जालीदार वड़ा आप बड़ी आसानी से घर में बना सकते हैं। तो वड़ा बनाने के लिए लिए है मैंने उबले हुए आलू, तकरीबन एक किलो उबले हुए आलू हैं ये, जिन्हें मैंने हाथों से मैश किया है। इस रेसिपी में आपको आलू को हाथों से मैश करना है। बेसन आप अपनी पसंद के हिसाब से ले लीजिएगा। इसमें डालेंगे थोड़ी सी हल्दी, नमक स्वाद के हिसाब से, और वन फोर्थ टी स्पून इसमें डालेंगे हम बेकिंग सोडा। तो इस रेसिपी में बेकिंग सोडा जाएगा, जिससे हमारे वड़े स्पॉन्जी बनेंगे, फ्लफी बनेंगे। और थोड़ा थोड़ा पानी डालकर बिल्कुल ऐसा बैटर बना लें जैसा वीडियो में देख रहे हैं। और इस बैटर को दस मिनट के लिए रेस्ट करा लें। तब तक हम देखिए कुछ हरी मिर्ची, कुछ लहसुन की कलियां, थोड़ा सा नमक डालकर मिक्सी के जार में ग्राइंड कर लेंगे। तो यही चटपटा सा मसाला इस वड़े को बहुत शानदार और टेस्टी बनाता है। तो हमारा मसाला भी पिस चुका है। तब तक एक कढ़ाई में डालेंगे थोड़ा सा तेल और इस तेल में डालेंगे एक टीस्पून के करीब सरसों के दाने यानी कि मस्टर्ड सीड्स, और एक छोटा चम्मच ज़ीरा यानी कि क्यूमिन सीड्स, और थोड़ा सा डालेंगे कुटा हुआ धनिया। ट्रस्ट मी, आप बनाना बिल्कुल इस प्रोसेस से ये वड़े बहुत ही बढ़िया बनते हैं, बड़े मज़े के और चटपटे। थोड़ा सा इसमें डाला है मैंने सौंफ के दाने। चारों चीज़ें डालेंगे और तीस सेकंड के लिए धीमी आंच पर भूनेंगे। उसके बाद ये जो लहसुन लहसुन और हरी मिर्ची है जो नमक के साथ हमने पीसा था, ये देखिए किस तरीके से मैंने दानेदार से कूटा है, बिल्कुल ऐसा कूट लेंगे। मैंने मिक्सी के जार में आप इसको ग्राइंड किया है, आप इमाम दस्ते में भी इसे कर सकते हैं। ढेर सारा करी पत्ता डालेंगे, थोड़ा सा हल्दी डालेंगे और नमक अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डालेंगे। सारी चीज़ों को मिलाकर तीस सेकंड के लिए भून लेंगे। उसके बाद ये उबले हुए आलू जो हैं इन्हें हम इसमें मिला देंगे। इस रेसिपी में सबसे इम्पोर्टेंट बात यह है कि इसमें जो आलू हैं हाथों से ही फोड़कर तैयार करने हैं, ना तो कद्दूकस से उन्हें घसना है, ना ही चाकू से कट के तैयार करना है। उसके बाद ढेर सारा हरा धनिया डालेंगे और अच्छे से मिक्स कर देंगे। तकरीबन दो मिनट भूनेंगे, गैस की फ्लेम बंद करेंगे। ये मसाला हमारा तैयार हो गया है। ट्रस्ट मी, इतना बढ़िया बना है, इतनी अच्छी खुशबू उस टाइम पर पूरे किचन में है, बहुत ही शानदार। तो बस ये मसाला ठंडा हो गया है, अब इसके पैटी टाइप बना लेंगे। राउंड बॉल भी आप बना सकते हैं, फ्लैट टिक्के जैसा भी बना सकते हैं। ये टोटली आप पर है कि आपको शेप कैसी देनी है। लेकिन ये जो टिक्की टाइप हम बना रहे हैं ये बहुत ईजी रहता है बनाने में, बहुत आसानी से कई बड़े एक साथ कढ़ाई में फ्राई हो जाते हैं। गोल गोल आप बनाएंगे तो थोड़ा सा दिक्कत होता है। ये मसाला हमारा तैयार था, टिक्की हमने बना ली और ये बैटर भी देखिए दस मिनट हमने रेस्ट करा लिया, परफेक्टली तैयार है। बिल्कुल ऐसे ही बैटर बनाना है। अब एक कढ़ाई या पैन लेना है, बिल्कुल ऐसा जैसा आप देख रहे हैं। इस रेसिपी के लिए आपको गहरी कढ़ाई का इस्तेमाल नहीं करना है, बिल्कुल ऐसी लेनी है जैसे आप वीडियो में देख रहे हैं। और एक एक करके ये जो वड़े हैं, टिक्के हैं, इनको इस बेसन के घोल में डिप करेंगे और मीडियम टू हाई फ्लेम पर इन्हें फ्राई करेंगे। तो जितना स्पेस आपकी कढ़ाई या पैन में है उस हिसाब से इन्हें डालिएगा और बैटर बिल्कुल ऐसा बनाना है। इससे ज़्यादा गाढ़ा बना लेंगे तो बहुत हार्ड लेयर हो जाएगी आपके वड़ों की, और इससे ज़्यादा पतला बनाएंगे तो लेयर जो है इस पर आएगी ही नहीं। तो परफेक्ट टेस्टी स्पॉन्जी जालीदार वड़े हमारे कुछ ही मिनटों में बनकर तैयार है। इतने स्वाद ये बनते हैं और मिनटों में बनकर तैयार होते हैं। बच्चों को भी बहुत पसंद आते हैं। तो जब भी बारिश हो या अचानक से घर पे कोई आ जाए तब आप ये रेसिपी ट्राई करना, आप बार बार इन्हें बनाना पसंद करेंगे। तो बस गोल्डन ब्राउन होने तक इन्हें भून लीजिए, फ्राई कर लीजिएगा। तो ये फ्राई हो चुके हैं बढ़िया तरीके से। अब हम इन्हें निकाल लेंगे बाहर। किसी नैपकिन या टिश्यू पेपर पे आप इन्हें बाहर निकालें। जैसे मैंने फ्लैट टिक्की बनाई है, आप राउंड बॉल्स में भी इन्हें बना सकते हैं, बड़े ही मज़े के लगते हैं। सारे वड़े बनाने के बाद इसी गरम तेल में कुछ हल्के तीखे वाली हरी मिर्ची फ्राई करके रखिएगा। इन वड़ों के साथ बहुत मज़े की लगती है, स्पेशली बारिश के दिनों में। जो मिर्ची आप फ्राई करेंगे ना, उसमें हल्का सा नमक लगाकर अच्छे से कोटिंग कर दीजिएगा, मसाज टाइप कर दीजिएगा। उसके बाद ये जालीदार वड़ों के साथ आप टेस्ट करिएगा, बहुत ही मज़े के लगते हैं। तो ये हमारे गर्मा गर्म मुंबई स्टाइल वड़ा बनकर तैयार है। एक बार ट्राई करना, रेसिपी पसंद है तो लाइक शेयर बिल्कुल करें।